सिर्फ तिन आलू में से हम बनाने वाले हैं, पूरे घर के लिए बहुत ही बढ़ी आसा वरत का ये नाश्ता, तो अगर आप जटपट से घर में वरत के लिए कुछ नाश्ता बनाना चाहते हैं, तो ये रेसिपी आपको ज़रूर देखनी चाहिए, और ऐसी हमेशा नई-नई आप लोगों के साथ शायर करते हैं, तो मेरे चनल किचन क्राफ रेसिपी को सब्स्क्राइब ने किया है, तो जरूर सब्सक्राइब करें, हलो दोस्तों, मैं हूँ हितल, और किचन क्राफ रेसिपी में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है, तो चलिए, आज की मज़ेद अब मिक्सर जार के अंदर हम हरीमिच और अधरक को डालेंगे और उसे ग्राइड कर लेंगे, तो यहां पर मैंने जो हरीमिच ली है, वो काफी तिखी है, तो इसे हम पहले बीना पानी डाले ग्राइड कर लेंगे, तो जब यह ग्राइड हो जाएगा, तो उसके अंदर हम भुने हुई मुंखफली, साथ में काजू, और दोनों को हमें दर-दरा घ्राइन करना है, बहुत जादा महीं नहीं पिसना इसको, तो बस थोड़ा सा इस तरह से चला लेंगे, और फिर इसके अंदर ढालेंगे हम किश्मिश और अनादाना, इस तरह से जब आप मसाला तियार कर लेंगे, तो बहुत कम समय में आपका यह नाश्ता तियार हो जाएगा, जान रहे आपको इसे दर-दरा ही ग्राइन करना है, बस सिर्फ एक बार मिक्सर चलाए, तो इस तरह से ग्राइन हो जाएगा, ऐसा करने से क्या होगा, कि जो अनादाना है वो थोड़ा सा ग्राइन होगा, तो उसके अंदर जो भी मोईस्टर नहीं हो थोड़ा सा निकल आएगा, अगर आप अनादाना ऐसे ही साबूर डाल देते हैं, तो जब हम इसे फ्राइ करेंगे, तो कई बार अनादाना फूटता है तिल के अंदर, और फिर आपको गरम-गरम तेल आपके हाथ रुके जो पर उसके छीटे भी उड़ सकते हैं, तो इस तरह से मसाला तैयार करने से आपका यह नाश्ता बहुत बढ़े ही त्यार होगा, तो इस तरह से मसाला तैयार कर लिया है, अब आलू को मैंने उबालकर पहले यह चोड़ दिया था, इतक्रिबर 2-340 ग्राम की तरीब है, औ और उसका जो टेक्शेर हो बहुती स्मूध रहे क्योंकि हम यह जो नाश्टा बनाने वाले है इस आप फराली पेटिस भी बोल सकते हो गुजरात में इसे बफ़ड़ा भी भूलते है जो अकसर आपको कोई भी तीश दिवार होता है यानि ब्रतुपवस होता है तो कोई भी ज जले जाएगा और अगर पुटेटो स्टाश नहीं है तो आप सामा का चावाल अता है तो हमाड़ी के स्मम på gusto सकते है और और मिक्क्स कर में भी लिकांग लिए करने से क्या होगा कि सारा जो मॉइस्ट्र है ना अलू पाफ पोटेटो स्टाइच अपने अंदर एबसॉब कर लीगा और फिर मॉइस्ट्र काफी हद तक कम हो जाएगा लेकिन आपको इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है जैसे आटा गुंते ना उस तरह से उसका टेक्शर बढ़े रहना चाहिए अगर अच्छे से मिक्स ने होगा तो जब इसे हम फ्राय करेंगे ना तो हो सकता है कि वह फट जाए तो मारा मसाला अच्छे से इसके साथ मिक्स भी हो जाएगा अब उसके अंदर डालेंगे हम आदा टी स्कून आमचर पाउडर आप चाहे तो निबू का रजबी डाल सकते हैं खटाई के लिए और जाएगा नमक तो नमक स्वात की साब से मैंने तकरीबन सावा टी स्पून नमक इसके अंदर डाला है लाल मीच इसके अंदर नहीं डालनी है हरी मीची पहले डाली थी अब इसमें हम डालेंगे त्वोडी से चीनी तो यहां पर मैंने पिसे हुई चीनी ले ली है अगर आप चीनी को स्किप करना चाहे तो कर भी सकते है लेकिन यह जो नाश्ता है यह जो पेटी से उसके अंदर तीखा मिठा और खटा तीनों फोड आसा ज्यादा रहना चाहिए नॉर्मल से यहां पर मैंने हरा धन्य डाल दिया है और टिपल स्पून सफिद वाले तील डालेंगे और अभी अच्छे से मिक्स कर देंगे तो यह अच्छे से मिक्स कर देंगे तो आप 10-15 मिनट में यह नाश्टा तैयार कर सकते हैं बहुत भर्या लगेगा तो मिक्स करेंगे इसे और अगर आपका ऐसा लगेगी जैसे आपने नमक डाला और चिरी डाली तो उसकी वाज़े से मॉइस्टर फिर से हो गया है आलू ने फिर से पानी छोड़ा है तो आप थो आपका तैल नमक पानी जाएगा तो जल्दी से फ्राइब नहीं होगा और उसकी वज़े से हो सकता है कि फट भी जाए तो पहले आप तेल को अच्छे से गरम कर लीजे और फिर उसकी फ्लेम को मीडियम या फिर मीडियम हाई के बीच में रखे और इसे फ्राइब करें तो हमने वैसे ही पका कर लिया है तो इसे फ्राइब होने में ज्यादा समय नहीं लगीगा और आपको इसे मेडियम या मेडियम हाई के उपर ही पकाना है ताकि बहुत बढ़िया से एक रिस्पी हो और उसके अंदर ज्यादा मात्रा में तेल भी ना अब्सॉब हो और यह फटे सब कुछ मैजर्मेंट सही था लेकिन बना क्यूं नहीं तो बस यह छोटी छोटी बाते होती है जो आपको ध्यान में रखनी है तो इस तरह से आप इसे चलाते जाए आप इसे ऐसे ना छोड़ दे जब यह एक साइट से फ्राय हो जाए ना तब आप इसे उलटते पलटते ह सबी जगह से हो मतलब ऐसा है कि कहीं डार की तहीं लाइट तो वस देखिए हमारी जो फराले पेटी से अभी फ्राय हो चुकी है और इसे मैंने फ्राय करने में चार से पांच मिनट का समय लिया है तो इस तरह से हम बाकी की पेटी को भी फ्राय कर लेंगे तो वरत उपवास देखने के लिए अभी तक आपने मेरे चैनल की चैनल क्राफ रेसीपी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए तो फिर से मिलेंगे ऐसी नई और मज़ेदार रेसीपी के साथ